नमस्ते दोस्तों, जोहार, मैं Abhishek Chakraborty, आप सभी का फिर से अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, Class 10th के स्टूडेंट्स के डिमांड पर Class 10 का मैथ्स का मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यू टाइप का क्वेश्चंस लेकर आया हूं गणित विषय का। तो एक एक क्वेश्चन को आप लोग बारीकी से देखते चलिएगा। दोस्तों ऑलरेडी मैंने सब्जेक्टिव टाइप का इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस डाल दिए हैं, आप लोग उसको भी देख लीजिएगा, दोनों वीडियो को देख लीजिए, आपके बहुत सारे क्वेश्चंस जो है एग्जाम में टच करेंगे। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं सबसे पहले जो है सेक्शन ए से क्या क्वेश्चन पूछे गए हैं, क्या क्वेश्चन पूछा गया दोस्तों देख सकते हैं, एक सौ निम्नलिखित में से कौन 140 का अभाज्य गुणनखंड है। तो दोस्तों याद रखिएगा अभाज्य गुणनखंड का मतलब बहुत सारे स्टूडेंट इसी को बात को नहीं समझते हैं और डायरेक्ट एलसीएम देने स्टार्ट कर देते हैं। तो अभाज्य गुणनखंड का मतलब होता है वैसी संख्याओं से गुणनखंड करना जो अभाज्य संख्या है, जो क्या है, अभाज्य संख्या है। तो दोस्तों अभाज्य संख्या कौन होती है, वही संख्या है जो एक या खुद के पहाड़ा में आती है। जैसे आपका हो गया दोस्तों दो, दो एक का पहाड़ा में आता है खुद के पहाड़ा में, फिर आपका हो गया तीन एक का पहाड़ा में खुद के पहाड़ा में, फिर हो गया पांच जो एक का पहाड़ा में आता है खुद का पहाड़ा में, फिर सात। तो दोस्तों यही संख्याओं को लेके ही आपको गुणनखंड करना है, ना कि आप ऐसे संख्या से गुणनखंड कर दे जो कि आप जो है देखें कि ये डायरेक्ट भागा लग जाता है, भागा लगा के आप काट दिए तो दोस्तों वो आपका गलत हो जाएगा। ठीक है, अभाज्य गुणनखंड का मतलब ही हो रहा है कि आपको ऐसी संख्याओं से इसका गुणनखंड करना है जो अभाज्य संख्या है। तो अभाज्य संख्या आपको मालूम हो चुका है, जो एक का पहाड़ा में और खुद का पहाड़ा में आता हो उसे अभाज्य संख्या कहते हैं। तो दोस्तों उसी से हमें एलसीएम निकालना है। तो दोस्तों यहाँ पे 140 दिया गया, 140 का लघुत्तम निकालते हैं। तो सबसे पहले ये दो से जाएगा, कितना बार में दोस्तों, 70 बार में। फिर देख सकते हैं ये दो से जाएगा, कितना बार में दोस्तों, यहाँ पे 35 बार में। तो दोस्तों ये तीन का पहाड़ा में तो नहीं कटेगा, दो के बाद अभाज्य संख्या नेक्स्ट कौन है, तीन है, तो तीन से तो नहीं जाएगा 35, यानी उसके बाद जो है अभाज्य संख्या कौन है, पांच, पांच से जाएगा, तो पांच से लगा दीजिए, पांच सते पैंतीस, तो क्या आ गया, सात आ गया। यानी दोस्तों यहाँ पे आपका अभाज्य गुणनखंड किए तो यहाँ पे क्या आ रहा, दो गुने दो गुने पांच गुने सात, ठीक है, क्या आया दोस्तों, दो गुने दो गुने पांच गुने सात। तो दोस्तों यहाँ दो के बार है, के बार रिपीट हुआ दो बार, तो दो का यहाँ पे स्क्वायर बैठा देंगे, पांच गुना सात, ठीक है। तो दोस्तों ये वाला ऑप्शन आपको कहाँ दिखाई मिल रहा है, ये वाला ऑप्शन जहां आपको दिखाई मिल रहा है वही आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। दोस्तों यही ऑप्शन जो है आपको दिखाई मिल रहा है ऑप्शन नंबर ए पे देख सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से आपका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। तो दोस्तों याद रखिएगा इसको बात को, बहुत सारे स्टूडेंट सोचते हैं ये इजी क्वेश्चन है, लेकिन बेसिक कॉन्सेप्ट नहीं होने के कारण उनका मैथ गलत हो जाता है। अभाज्य गुणनखंड में जो भी संख्याओं से आप लघुत्तम लगाइएगा दोस्तों उसको आपको जो है अभाज्य संख्याओं से ही लगाना है, ठीक है, तो आंसर आपका करेक्ट आएगा। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। इसी तरह से आप लोग को हर एक चीज को बारीकी से बताया जाएगा, आप लोग उसको मेरे साथ सॉल्व करते चलिए। वीडियो में अगर अच्छा रिस्पांस आता है दोस्तों तो लगातार आप लोग को वीडियोस मिलते रहेगी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों। दोस्तों यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया गया देख सकते हैं हम लोग, P बराबर पी एक्स का ग्राफ दिया गया है, बहुपद पी एक्स के शून्य की संख्या क्या है। तो दोस्तों यहाँ पे आपको शून्यकों की संख्या निकालने के लिए बोला गया है। तो दोस्तों आप जान रहे हैं यहाँ पे ये जो रेखा है ये एक्स अक्ष को के बार काट रही है, देखिए एक बार यहाँ एक बार यहाँ, दो बिंदु पर प्रतिच्छेद कर रही है। तो दोस्तों जितना बार प्रतिच्छेद करेगा उतना ही इसका शून्यकों की संख्या होगी। तो यहाँ शून्यकों की संख्या कितनी है दोस्तों, दो। यहाँ शून्यकों की संख्या कितनी है, दो। क्यों? क्योंकि एक्स अक्ष को जो है दो बिंदुओं पर यह प्रतिच्छेद करता है। तो दोस्तों इस तरह से आपका आंसर क्या निकला, दो, टू जो होगा यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। दोस्तों इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देख सकते हैं क्या दिया गया है, बहुपद एक्स स्क्वायर माइनस जो है तीन के शून्यक है। तो एक्स स्क्वायर माइनस तीन के शून्यक आपको निकालने के लिए बोला गया, एक्स स्क्वायर माइनस तीन के। तो दोस्तों इसको जो है हम लोग इस तरह से लिख सकते हैं, x square minus root three का स्क्वायर। क्यों? क्योंकि आप जानते हैं रूट तीन को अगर रूट तीन से गुना करेंगे तो आपको निकलेगा थ्री। और ऐसा लिखने के पीछे का कारण है दोस्तों क्योंकि हमको शून्यक निकालना है, तो आपको इस फॉर्मेट में क्या मिल गया दोस्तों, a a square minus B square के रूप में मिल गया। अब A square minus B square का आप क्या लिख सकते हैं दोस्तों, ए प्लस बी, और यहाँ लिखेंगे हम लोग ए माइनस बी, ठीक है, इस तरह से आ गया। अब आसानी से आप शून्यक निकाल सकते हैं, एक्स यहाँ पे हो जाएगा थ्री इक्वल्स टू जीरो, एक हो गया इधर, और इधर हो गया एक्स माइनस रूट थ्री बराबर क्या, जीरो, ठीक है। अब दोस्तों ये जो रूट थ्री है एक्स को अकेले करना है तो यहाँ पे ये रूट थ्री उधर चल जाएगा तो आपका हो जाएगा क्या, माइनस रूट थ्री, और ये वाला माइनस पे है आपका इधर चल जाएगा तो किसमें हो जाएगा, प्लस में। यानी इसका दो शून्य क्या क्या निकला दोस्तों, यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे दो शून्य का निकला, एगो माइनस रूट थ्री और एगो निकला थ्री, ठीक है। तो यहाँ पे आपको देखना है कि माइनस और रूट थ्री वाला ऑप्शन कहाँ है, तो ठीक है, तो यहाँ पे दिएगा एक माइनस रूट थ्री और एक है प्लस में रूट थ्री, तो यहाँ पे एक माइनस में और एक प्लस में कहाँ पे ऑप्शन में देखने को मिल रहा है दोस्तों, ऑप्शन नंबर थ्री पे, ठीक है। तो इसके दो शून्यक आप आसानी से दोस्तों निकाल सकते हैं। तो दोस्तों इस तरह से क्वेश्चंस को आपको सॉल्व करना है और आसानी से आपको एग्जाम में मार्क्स लेके आना है। अब दोस्तों इसका रिगार्डिंग जो है क्वेश्चन है आप लोग को मैं दे रहा हूँ, इस क्वेश्चन को आप लोग जो है सॉल्व करके हमको बताइएगा। इसी टाइप में एकदम सेम क्वेश्चन है दोस्तों, उस क्वेश्चन को आप लोग जो है सॉल्व करके हमको नीचे कमेंट करके आंसर बताइए कि उसका आंसर कितना आएगा, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे आपको दे रहे हैं जो आप लोग का एनसीईआरटी बुक में क्वेश्चन दिया गया है, क्या दिया गया दोस्तों, टी स्क्वायर माइनस पंद्रह, ठीक है। इसका आंसर इसी तरह से सॉल्व करके आप लोग नीचे कमेंट करके बताइएगा, या आप हमें सॉल्व करके हमारे इंस्टाग्राम चैनल पे जाके आप भेज सकते हैं। आपके किसी भी क्वेश्चन में कोई डाउट हो तो आप डायरेक्ट हमसे वहां इंस्टाग्राम में डायरेक्ट अपने सवालों को पूछ सकते हैं, ठीक है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। दोस्तों इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है कि निम्न में से कौन द्विघात समीकरण है। तो दोस्तों सबसे पहले तो आपको समझना चाहिए कि द्विघात समीकरण होता क्या है। तो गणित में जो है द्विघात समीकरण द्विघात का एक समीकरण है। कितना घात का दोस्तों, द्विघात का एक समीकरण है, ठीक है, जिसका मान जो है, मान समीकरण क्या होता है याद रखिएगा, इसका मान का समीकरण का A x square plus b x plus c बराबर क्या होता है, जीरो, ठीक है, के रूप में ये होता है, ठीक। तो जहां ए एक्स स्क्वायर जो है द्विघात पद है दोस्तों, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो बी एक्स है ये रैखिक पद है और सी यहाँ पे आपका अचर है, ठीक है, अचर पद है। अब दोस्तों यहाँ पे आपको पता लगाना है कि ये जितने भी आपके ऑप्शंस दिए गए इसमें कौन इस फॉर्मेट में है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको द्विघात समीकरण पता लगाना, तो चलिए पता लगाते हैं। क्वेश्चन नंबर वन जो फोर है उसका ऑप्शन नंबर वन देख सकते हो दोस्तों। इसको जब आप सॉल्व कीजिएगा दोस्तों, आपका दिया गया है ये वाला, ठीक है, इसको जब आप सॉल्व कीजिएगा तो क्या होगा, यहाँ पे देख सकते हैं x माइनस टू का होल स्क्वायर, तो x माइनस टू का होल स्क्वायर क्या होगा, a square minus two a b plus b का होल स्क्वायर, ठीक है। और यहाँ पे क्या है, प्लस में वन है तो आप प्लस वन दीजिएगा, बराबर यहाँ पे आपका क्या दिया गया दोस्तों, टू एक्स माइनस क्या थ्री, टू एक्स माइनस क्या थ्री दिया गया। अब इसको सॉल्व करते दोस्तों तो एक्स स्क्वायर का क्या होगा, एक्स स्क्वायर ही होगा, ठीक है। यहाँ पे आप जब इसको गुना कीजिएगा तो आपका आएगा फोर एक्स प्लस हो जाएगा आपका फोर प्लस वन, ठीक है। अब ये दोस्तों इधर इक्वल में है, इसको इधर लाइएगा इस साइड तो प्लस पे इधर हो जाएगा, आएगा तो माइनस होगा, और ये माइनस में है, ठीक है, ये माइनस में इधर आएगा तो किसमें बदल जाएगा, प्लस में, बराबर जीरो। अब जो जिस घात का है उसको उसी के साथ आप लोग को करना है, ठीक है। ये देख सकते हैं इसका और इसका चर जो है दोनों का ये आपस में ऐड करेंगे फोर एक्स को माइनस टू एक्स से तो आपका हो जाएगा सिक्स एक्स, ठीक है। तो यहाँ पे एक्स स्क्वायर अपनी जगह पे रहेगा और फोर एक्स माइनस आप देख सकते हैं टू एक्स को माइनस टू एक्स को करें तो माइनस माइनस प्लस होता है तो आपका हो जाएगा सिक्स एक्स, ठीक है। और यहाँ पे संख्या में कौन कौन है, चार है, एक है और तीन है, तो तीनों को ऐड करेंगे तो आपका आ जाएगा दोस्तों कितना, आठ, कितना आ जाएगा आठ, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं किस फॉर्मेट में आया, ए एक्स स्क्वायर, ठीक है, plus b x plus c के रूप में है, ठीक है। यानी दोस्तों ये आपका जो है पहला वाला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर वन दोस्तों यहाँ पे आपका करेक्ट हो जाएगा, इसको आप सॉल्व करके देख सकते हैं, ठीक है। बाकी ऑप्शंस को अगर आप सॉल्व करते हैं तो यहाँ पे आपका सॉल्व नहीं होने वाला है ठीक से। तो ये दोस्तों आपको पकड़ना था कि द्विघात समीकरण के रूप में कौन सा है, तो यहाँ पे जिसका घात अधिकतम घात क्या है, दो के रूप में है, तो यहाँ पे हमने सॉल्व किया, यहाँ x का अधिकतम घात जब इसका सॉल्व किया तो कितना आया था दोस्तों, दो आया था, और जो कि a x square plus b x plus c के फॉर्म में था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया question number five. Question number five में दिया गया a x square plus b x plus c बराबर जीरो, ठीक है, के दो भिन्न जो है पूछा गया, दो भिन्न वास्तविक मूल, तो दो भिन्न वास्तविक मूल होंगे पूछा गया, तो दो भिन्न और वास्तविक मूल, ठीक है, यहाँ पे वर्ड को याद रखिएगा, दो भिन्न भी बोला है और वास्तविक मूल भी बोला गया है, ठीक है। तो यानी ये विविधकर चैप्टर से आप लोग को क्वेश्चन दिया गया दोस्तों। तो विविधकर डिस्क्रिमिनेंट अगर बड़ा हो तो याद रखिएगा विविध कर डिस्क्रिमिनेंट अगर बड़ा हो किससे, जीरो से, ठीक है, तो वो वास्तविक मूल में भी होगा और भिन्न भी होता है, ठीक है। ये जो होता है इस सिचुएशन में क्या होता है, वास्तविक मूल भी होता है और भिन्न में भी होता है, ठीक है। और डी का फॉर्मूला क्या होता है दोस्तों, आप पढ़े हुए हैं, B square minus four A C, ठीक है। तो ये आप कह सकते हैं ये वाला ऑप्शन आपको कहाँ दिखाई मिल रहा है, ये ऑप्शन आपको दिखाई मिल रहा है ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। तो यानी ऑप्शन ए जो हो जाएगा दोस्तों आपका करेक्ट हो जाएगा। बस आपको अंडरस्टैंडिंग वाला क्वेश्चन पूछा जाएगा, इसको आसानी से समझा सकते हैं। ये प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस काफ़ी ज़्यादा पूछे जाते हैं, इसलिए इस क्वेश्चन को लेकर आए। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्स देख सकते हैं दोस्तों, क्या पूछा गया है, समांतर श्रेणी चार, दस, सोलह और बाईस का सर्वांतर है। दोस्तों यहाँ पे सबसे जो है पहला वालों का हम कहते हैं प्रथम पद, और प्रथम पद ए वन जो है आपका दिया गया कितना दोस्तों, चार। और सार्व अंतर को क्या कहते हैं, डी, सार्व अंतर को डी कहते हैं। और डी निकालने के लिए क्या कहते हैं, जो बाद वाला है उसको पहले वाले से माइनस करते हैं, यानी पहले वालों को ए वन कहते हैं और बाद वाले को ए टू, यानी आप क्या कीजिएगा ए टू से ए वन को माइनस कीजिएगा। तो दोस्तों यहाँ पे ए टू देख सकते हैं कितना दिया गया दस और ए वन था आपका चार, तो ए टू के जगह दस और ए वन के जगह चार, तो आप सॉल्व कीजिएगा दोस्तों आपका आ जाएगा छः। तो यहाँ पे छः कौन सा ऑप्शन में देखने को मेरा ऑप्शन नंबर बी जो होगा दोस्तों आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। बिल्कुल आसान है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवन में क्या दिया गया दोस्तों, यदि समांतर श्रेणी के प्रथम पद ए दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है समांतर श्रेणी के प्रथम पद दोस्तों ए कितना दिया है दस, और डी कितना दिया हुआ है सार्वंतर दिया है आपका, ये भी दस दिया हुआ है। आपको निकालना है तीसरा पद। अब दोस्तों जब डायरेक्ट पद बोल दे तो आप जानते हैं तीसरा बोलेगा तो आपको निकालने बोला गया क्या, तीसरा पद, ठीक है। तो यहाँ तीसरा पद क्या हो जाएगा दोस्तों, तीसरा पद के लिए लिखते हैं हम लोग ए प्लस टू डी, क्या लिखते हैं ए प्लस टू डी, ठीक है। चौथा पद बोलता तो ए प्लस थ्री डी, पांचवा पद बोलता तो ए प्लस फोर डी, यहाँ तीसरा बोला है तो ए प्लस टू डी। तो ए के जगह ए का मान बैठा दिए, टू के जगह टू, और डी का वैल्यू क्या है दोस्तों दस है। तो इसको जब आप सॉल्व कीजिएगा तो क्या आ जाएगा दोस्तों, आपका आंसर आएगा थर्टी जो होगा इसका करेक्ट आंसर। थर्टी कहाँ देखने को मेरा ऑप्शन नंबर सी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। दोस्तों इसके बाद एक नेक्स्ट क्वेश्चन देख सकते हैं क्या दिया गया है, टेन जो है आपका दिया गया छब्बीस डिग्री बट्टे कॉट चौंसठ डिग्री का मान है। दोस्तों ये 8.3 से आप लोगों का क्वेश्चन दिया गया है त्रिकोणमिति चैप्टर से, ठीक है, त्रिकोणमिति अनुपात में से। तो दोस्तों यहाँ पे आपको कैसे सॉल्व करना है, आपको कुछ नहीं करना है। यहाँ पे जो दो मान दिया गया छब्बीस और चौंसठ, क्या दिया गया आपका, दिया गया छब्बीस और यहाँ दिया गया चौंसठ। तो आप दो पूरक कणों के योग जानते हैं कितना होता है नब्बे, ठीक है। तो दो पूरक कणों का योग नब्बे होता है, तो जिसमें से किसी एक को आपको रखना है। तो दोस्तों अगर हम चौंसठ को रखना चाहें तो यहाँ पे नब्बे, ये प्लस पे उधर जाएगा तो माइनस क्या होगा, छब्बीस होगा, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे आपको क्या करना है, जो वैल्यू दिया गया किसी एक को जो है दोनों को एक ही रूप में चेंज करना है, ठीक है। या तो टेन को कॉट में चेंज कर दीजिए या तो कॉट को टेन में, ठीक है। तो यहाँ पे आप कर सकते हैं आसानी से। कैसे करेंगे हम लोग दोस्तों, यहाँ पे इसको सॉल्व करते हैं। तो टेन का जो वैल्यू यही रहने देते हैं, टेन छब्बीस ही रहने देते हैं, और इसको हम क्या करते हैं कॉट ठीक है, नब्बे माइनस क्या आया दोस्तों, नब्बे माइनस छब्बीस जो आया उसको लिख देना है। तो दोस्तों अगर आप इसको सॉल्व कीजिएगा तो टेन छब्बीस क्या आएगा दोस्तों, टेन छब्बीस बट्टे आपका कॉट जो है आपने पढ़ा है कि कॉट नब्बे माइनस थीटा बराबर क्या होता है, रूल पढ़े ना आप लोग, कॉट नब्बे माइनस थीटा बराबर टेन थीटा होता है। तो कॉट नब्बे माइनस ये है आपका थीटा का ही मान है ना, एंगल का मान दिया है छब्बीस, तो यहाँ आपका हो जाएगा किस पे बदल जाएगा ये, टेन छब्बीस पे बदल जाएगा, है ना। तो यहाँ पे आप आसानी से इसको सॉल्व करके बना सकते हैं। तो यहाँ पे आप काट दीजिए, वैल्यू क्या आ जाएगा दोस्तों, वन आ जाएगा करेक्ट आंसर, ठीक है। तो दोस्तों इस तरह से आपका आंसर क्या आया, वन आया। तो ये आप लोग का क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन आप लोग का एग्जाम में रहेगा। ऑप्शन नंबर जो होगा दोस्तों बी करेक्ट हो जाएगा। एक सेम टाइप का क्वेश्चन मैं आप लोग को बता दे रहा हूँ दोस्तों, वो क्वेश्चन भी आप लोग करके जाइएगा और नीचे कमेंट करके बताइएगा कि आंसर क्या है। साइन अठारह डिग्री बट्टे कॉस बहत्तर डिग्री क्या होगा, इसका आंसर आप लोग नीचे कमेंट करके बताइएगा या सॉल्व करके हमें इंस्टाग्राम में आप लोग सेंड कीजिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों। ये क्वेश्चंस आप लोग के एग्जाम में देखने को मिलेंगे, आप लोग इसको अच्छे से कर लीजिएगा। त्रिकोणमिति के जो बेसिक कॉन्सेप्ट्स है उस पर जो है अलग से मैंने वीडियो ही बना दिया हुआ है, आप लोग जाके वीडियोस के सेक्शन में देख सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है दोस्तों दिया गया है आपका, उसी से रिलेटेड क्वेश्चन है। कुछ रूल बता दे रहे हैं, याद रखिएगा। साइन नब्बे माइनस थीटा बराबर होता है दोस्तों कॉस थीटा, क्या होता है कॉस थीटा। उस तरह से कॉस नब्बे माइनस थीटा बराबर होता है आपका साइन थीटा, ठीक है। सेम टेन नब्बे माइनस थीटा बराबर होता है आपका दोस्तों कॉट थीटा, अभी हमने पढ़ा। फिर याद रखिएगा कॉट नब्बे माइनस थीटा बराबर होता है टेन थीटा, ठीक है। उसी तरह से दोस्तों यहाँ पे याद रखिएगा सेक नब्बे माइनस थीटा बराबर होता है आपका कोसेक थीटा, ठीक है। उसी तरह से कॉसेक नब्बे माइनस थीटा बराबर होता है सेक थीटा। तो यहाँ पे आपको पूछा गया सेक नब्बे माइनस थीटा, तो सेक नब्बे माइनस थीटा बराबर होता है कॉसेक थीटा। क्या होता है दोस्तों, कॉसेक थीटा। और कॉसेक थीटा आपको कहाँ पे देखने को मिल रहा है, ऑप्शन नंबर डी पे, ठीक है। तो ये कुछ फॉर्मूलाज है जिसको आपको याद रखना है, तो आसानी से एक नंबर आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो आपका कॉसेक थीटा करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों। देख सकते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको दिया गया है कि sine square theta plus cos square theta बराबर क्या होता है। तो ये रूल आप जानते हैं, अगर नहीं जानते हैं तो नीचे कमेंट कीजिएगा, इस पर मैं अलग से एक वीडियो बना दूंगा। साइन नब्बे, sine square theta minus cos, sine square theta plus cos square theta बराबर क्या होता है दोस्तों, वन होता है। Sine square theta plus cos square theta बराबर क्या होता है, वन होता है। इसका करेक्ट आंसर जो है ऑप्शन बी हो जाएगा, ठीक है। ये ट्रिक के साथ जो है आसानी से आप लोग याद रख सकते हैं। ये अगर आप लोग को दिक्कत होता है तो नीचे कमेंट कीजिएगा, मैं ट्रिक के साथ आप लोग को ये जो है वीडियो प्रोवाइड कर दूंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों। क्या पूछा गया दोस्तों, देख सकते हैं मूल बिंदु का निर्देशांक होता है। तो मूल बिंदु दो तो अक्ष होता है, एक एक्स अक्ष होता है एक वाई अक्ष होता है। यहाँ पे मूल बिंदु होता है और मूल बिंदु का निर्देशांक होता है जीरो जीरो। यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए जो होगा आपका करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर बारह। क्वेश्चन नंबर बारह में दिया गया है बिंदु माइनस तीन चार और सात आठ को मिलाने वाले रेखाखंड का मध्य बिंदु। अब दोस्तों कल रेखाखंड का जो है मैंने क्षेत्रफल वाला जो है बताया हुआ था, अब यहाँ पे दिया गया है मध्य बिंदु निकालने के लिए। अब दोस्तों आपके पास दोनों मान दिया हुआ है, एक तीन चार दिया है, एक सात आठ दिया है। तो मैंने क्या बताया था, एक डायग्राम बना लीजिएगा और यहाँ पे लिख दीजिएगा जो आपके पास वैल्यू है माइनस तीन चार, ठीक है, और यहाँ हो गया आपका सात और आठ। इधर वाले को एक्स वन वाई वन मानेंगे, इधर वाले को एक्स टू और वाई टू मानेंगे, ठीक है। और मध्य बिंदु का निर्देशांक निकालने का फॉर्मूला आप सभी जानते हैं। मध्य बिंदु का निर्देशांक का फॉर्मूला क्या होता है, मध्य बिंदु का निर्देशांक बराबर क्या होता है, X one plus X two by two comma Y one plus Y two divide by two. अब इसको जब आप सॉल्व कीजिएगा दोस्तों तो आपका आ जाएगा, यहाँ पे आप देख सकते हैं माइनस तीन प्लस सात बैठाइएगा जो आप वैल्यू है जहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं एक्स वन का वैल्यू दिया गया माइनस तीन और यहाँ पे एक्स टू का वैल्यू दिया गया सात, ठीक है। तो यहाँ पे आप उसको बैठा देंगे बट्टा दो। फिर उसी तरह से वाई वन, वाई वन का वैल्यू कितना है चार है और वाई टू का वैल्यू दिया गया आपका आठ, तो यहाँ पे हो जाएगा चार प्लस आपका आठ बट्टे दो, ठीक है, ब्रैकेट घेर दीजिए। अब जब इसको सॉल्व कीजिएगा दोस्तों तो आपका आएगा यहाँ पे चार बट्टे दो, क्या आएगा चार बट्टे दो, और यहाँ आ जाएगा बारह बट्टे दो, काटिएगा तो इधर हो जाएगा छः, इधर हो जाएगा आपका दोस्तों दो। तो आपका आंसर क्या निकला दोस्तों, दो और छः, ठीक है, क्या निकल जाएगा दो और यहाँ पे दो निकला और यहाँ पे क्या निकला दोस्तों छः। तो दोस्तों यहाँ पे दो और छः कहाँ देखने को मिल रहा है, ऑप्शन नंबर आपका डी जो है देखने को मिल रहा है। इसी तरह से आपको बनाना है मध्य बिंदु का, ठीक है। क्वेश्चंस जो भी रहेंगे आपको इस तरह से सॉल्व करना और निकालना है। इसके बाद दोस्तों क्वेश्चन नंबर थर्टीन देख सकते हैं, क्या दिया गया, दो त्रिभुज दिया गया, तो दो त्रिभुज हम लोग बना देते हैं। एक दिया गया ए बी सी और दूसरा त्रिभुज दिया गया दोस्तों डी ई और एफ। यहाँ पे बोला गया है कि ए बी जो है बराबर है, ये जो ए बी है दोस्तों वो बराबर है क्या डी ई के, ठीक है, और बी सी जो है ई एफ, ठीक है, बी सी क्या है ई एफ, तो बी सी जो है ई एफ के, और यहाँ पे ए सी दिया गया है डी एफ के, ए सी जो है दोस्तों आपका दिया गया डी एफ के। आपका हर एक एंगल का वैल्यू दे दिया गया है, ए का वैल्यू दिया गया कितना दोस्तों चालीस डिग्री, बी का वैल्यू दिया गया दोस्तों कितना आपका, बी का वैल्यू दिया गया अस्सी डिग्री। तो आप सी का निकाल लीजिएगा, कैसे निकलेगा दोस्तों सी का, ये जो दोनों दिया गया साठ और अस्सी, दोनों को आपको तीनों त्रिभुज के तीनों कोनों का योग कितना होता है एक सौ अस्सी होता है, और दोनों को जोड़ देंगे और उधर ले जाकर माइनस करेंगे तो एंगल सी का मान निकल जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे दोनों को जोड़ेंगे अस्सी और आपका साठ को जोड़िएगा तो कितना हो रहा है एक सौ बीस, ठीक है, एक सौ बीस को माइनस करेंगे तो आपका निकल जाएगा साठ डिग्री, कितना निकलेगा साठ डिग्री, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं कि सी का वैल्यू निकल गया साठ डिग्री, लेकिन आपको निकालने बोला एफ का मान। किसका मान दोस्तों? यहाँ एफ का मान। तो समरूपता कसौटी के नियम के अनुसार अगर संगत भुजाएं समानुपाती है तो दोनों त्रिभुज क्या होगा? समरूप होगा, और अगर समरूप होगा तो हर एक संगत कोण भी क्या होगा? बराबर होगा। यानी अगर C का जो वैल्यू है दोस्तों वही वैल्यू क्या आएगा? F का भी वैल्यू माना जाएगा। तो C का वैल्यू हमने निकाला कितना डिग्री? साठ डिग्री। तो F का भी वैल्यू कितना हो जाएगा दोस्तों? साठ डिग्री। तो यहाँ पे साठ डिग्री आपको कहाँ देखने को मिल रहा है? ऑप्शन नंबर सी जो होगा दोस्तों करेक्ट हो जाएगा। तो इस तरह से आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया गया दोस्तों? समबाहु जो है समकोण त्रिभुज, समबाहु समकोण त्रिभुज ए बी सी का कोण जो है बी समकोण है। यानी आपको समकोण में किसको रखना है? एंगल बी को रखना है। किसको रखना है दोस्तों? बी को रखना है। तो इसमें दिया गया यदि बी सी का मान, तो यानी दोस्तों ये ए होगा, इधर आपका बी हो गया, तो यहाँ पे सी हो गया। अब बोला गया बी सी का मान दिया हुआ है चार, ठीक है, तो ए सी का मान होगा। आप सभी रूल पढ़े हुए हैं दोस्तों कि समद्विबाहु त्रिभुज जिसका दो भुजाएं आपस में बराबर हो, ठीक है। तो यहाँ बी का जो है बराबर कौन होगा? यहाँ ए बी होगा, क्योंकि कर्ण तो सबसे लंबी रेखा होती है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका जो है बराबर भुजा में कौन होगा? ए बी होगा, तो ये भी क्या होगा? चार होगा, ठीक है यार। और निकालने ही आपको बोल दिया गया है क्या ए सी, क्या निकालने बोला गया? ए सी। तो ए सी का मान, तो यहाँ पे ए सी क्या है दोस्तों? यहाँ पे ए सी देख सकते हैं कर्ण है, और कर्ण का फॉर्मूला क्या होता है दोस्तों? ए सी बराबर आपका क्या हो जाएगा? ए बी का स्क्वायर प्लस बी सी का स्क्वायर। तो ए बी का स्क्वायर क्या है दोस्तों? यहाँ पे आप देख सकते हैं चार का स्क्वायर और बी सी भी है चार का स्क्वायर, दोनों का स्क्वायर को करेंगे तो सोलह प्लस क्या होगा? सोलह, ठीक है। अब दोस्तों आपको जोड़िएगा तो आएगा बत्तीस, कितना आएगा? बत्तीस आ जाएगा। अब बत्तीस को तोड़ेंगे हम लोग दोस्तों तो निकले निकलेगा क्या? सोलह गुना दो, कितना निकलेगा? सोलह गुना दो। और सोलह किसका स्क्वायर रूट होता है दोस्तों? चार का। और रूट दो जो है दोस्तों, दो का स्क्वायर रूट तो निकलेगा नहीं, तो यानी आंसर आ गया चार रूट दो। तो चार रूट दो आपको कहाँ देखने को मिल रहा? ऑप्शन नंबर बी जो है दोस्तों इस तरह से आपका करेक्ट हो जाएगा, चार रूट दो जो होगा यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया गया दोस्तों? वृत्त की सबसे बड़ी जीवा होती है। तो वृत्त की सबसे बड़ी जीवा पूछा गया है, तो याद रखिएगा सबसे पहले एक वृत्त बना लेते हैं, और कोई भी वक्र किन्हीं भी दो बिंदुओं को जोड़ने वाली रेखा को जीवा कहते हैं। कोई भी वक्र में जो है कोई भी दो बिंदु जो है आपस में जुड़ने वाली जो रेखा होगी उसको हम जीवा कहेंगे। और इस तरह से दोस्तों देखिएगा तो सबसे बड़ी जीवा जो है बीच वाला लाइन होगा, सबसे बड़ा जीवा कौन वाला लाइन होगा? बीच वाला। और बीच वाला लाइन को हम क्या कहते हैं दोस्तों? व्यास कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, व्यास जो है डायमीटर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन में क्या दिया गया है? किसी वृत्त का व्यास चौदह सेंटीमीटर है। कितना दिया गया दोस्तों? वृत्त का व्यास दे दिया गया चौदह सेंटीमीटर, ठीक है। तो जिसकी परिधि, तो सबसे पहले दोस्तों आपके पास व्यास दिया है यानी डी दिया हुआ है चौदह, तो आर क्या होगा? आर बराबर डी बाई टू यानी चौदह बटे दो, काट लीजिएगा कितना निकल गया? सात। आर का वैल्यू कितना निकल गया दोस्तों? सात निकल चुका है। तो यहाँ पे आपका दोस्तों सात आंसर निकला हुआ है। आपको निकालना वृत्त का परिधि, तो वृत्त का परिधि निकालेंगे दोस्तों, तो वृत्त का परिधि जो है क्या होता है फॉर्मूला आप सभी जानते हैं, यहाँ पे आपका हो जाएगा टू पाई आर, तो टू का जगह टू, पाई का वैल्यू बाईस बटा सात और आर का वैल्यू क्या है दोस्तों, यहाँ पे आर आपने निकाला सात, सात और सात काट दीजिए तो आपका निकल जाएगा कितना, चौवालीस। कितना निकल गया, चौवालीस। तो इस तरह से आपका ऑप्शन नंबर सी जो है यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्या पूछा गया है, सात सेंटीमीटर त्रिज्या वाले अर्धवृत्त का क्षेत्रफल। अब दोस्तों आप अभी तक जो है वृत्त का क्षेत्रफल पढ़े, अब दिया गया अर्धवृत्त। क्या दिया गया, अर्धवृत्त। और वृत्त का क्षेत्रफल जो है दोस्तों एरिया, वृत्त का क्षेत्रफल का फॉर्मूला क्या होता है, पाई आर स्क्वायर. क्या होता है, पाई आर स्क्वायर. यहाँ अर्धवृत्त का बात किया यानी आधा, यानी एक बटा क्या लगेगा, दो लगेगा। आधा है तो आधा यहाँ पे फॉर्मूला में भी लगेगा। तो अब आप फॉर्मूला के हिसाब से बैठा दीजिए। तो यहाँ पे आपको त्रिज्या दिया हुआ है, आर का वैल्यू दिया है कितना दोस्तों, सात सेंटीमीटर। तो एक बटा दो लिखेंगे गुना बाईस बटा पाई का मान क्या होता है, बाईस बटा सात, और आर का वैल्यू दिया हुआ कितना दोस्तों, यहाँ पे हमने देखा सात दिया हुआ है, तो सात गुना सात, सात से सात काट दीजिए, दो का पहाड़ा में बाईस, ग्यारह बार में, तो ग्यारह को सात से गुना करेंगे तो सतहत्तर, कितना आ गया, सतहत्तर सेंटीमीटर स्क्वायर। तो सतहत्तर सेंटीमीटर स्क्वायर जो होगा दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों इस तरह से कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे जो आप लोग का बार बार सवाल पूछे जाते हैं। दोस्तों अगर इस वीडियो में अच्छा रिस्पांस रहा तो तय मानिए और एक से एक वीडियो का क्वेश्चंस आप लोग को मिलने वाला है। तो आशा करते हैं दोस्तों आज का वीडियो आप सबको पसंद आया। अगर पसंद आया तो बिल्कुल लाइक शेयर एंड कमेंट करना ना भूलें। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम। जा।